सभी को नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में और आपके सामने फिर आज और एक नई वीडियो के साथ जिसमें कच्चे कर्मचारी होंगे पक्के और अट्ठावन साल एलटीसी की और salary और 20 प्लस मांगों को लेकर एक संगठन की तैयारी हो गई है और संगठन में क्या है, उन्होंने अपनी मांगें रखी हैं और वो पूरे आंदोलन के लिए वो तैयार हैं। उन्होंने सरकार के सामने अपनी मांगें रखने के लिए जो है अपना पूरा परफॉर्मा तैयार कर लिया। तो बने रहिए हमारे साथ दोस्तों, क्या खबर है मैं आपको पूरी तरह से डिटेल में समझाऊंगा। एक रिक्वेस्ट है, उससे पहले चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को दबा ले ताकि हर नोटिफिकेशन आपके पास आता रहे। तो दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे कच्चे कर्मचारियों की। कच्चे कर्मचारियों ने के लिए जो है अट्ठावन साल की पॉलिसी, एलटीसी और अपनी मांगों को लेकर संगठन पूरी तैयारी में है, क्योंकि उनको पता है कि जगह जगह पर जो है संगठन बन रहे हैं, जगह जगह पर लोग प्रदर्शन कर रहे हैं और वो अपनी मांगों को लेकर जो है सरकार के सामने ज्ञापन दे रहे हैं। क्योंकि अब जो है जो कच्चे कर्मचारी हैं बिल्कुल तैयार हो चुके हैं, वो भी अपने पूरे रेडी हैं। हालांकि सैनी सरकार उनके लिए लगातार जो है डेली न्यूज़ आती रहती हैं, डेली कुछ ना कुछ कच्चे कर्मचारियों के लिए किसी की salary बढ़ा रहे हैं, किसी के लिए सुविधा बढ़ा रहे हैं, जो भी वो मांग रहे हैं। तो मतलब हर तरह से जो उनको सुविधा देने पर जो है सरकार लगी हुई है। किसी प्रकार से सरकार ये नहीं चाहती कि हम कच्चे कर्मचारियों को किसी प्रकार का लाभ ना दें। उनकी जो भी मांग है जितना पॉसिबल हो सकता है हरियाणा गवर्नमेंट पूरी तरह से उनको दे रही है। अभी जैसे उनका मानदेय बढ़ा था, उनकी salary में इंक्रीमेंट किया था आठ परसेंट, ये हरियाणा कौशल वालों का था। कच्चे कर्मचारी जो हैं उनके जो सफाई कर्मचारी हैं उनकी salary जो सोलह हज़ार सत्रह हज़ार के करीब की थी, ग्रामीणों की सत्रह की थी, सोलह ग्रामीणों की सोलह थी और जो शहरी थे उनकी सत्रह हज़ार की थी। तो ये सब सारी चीज़ें हैं लगातार कर रहे हैं। और अभी हाल ही में दो दिन पहले जो गेस्ट टीचर हैं उनका इंक्रीमेंट लगाया है उन्होंने, जो उनको जुलाई में और जनवरी में उनको मिलता था। तो हर प्रकार से सरकार जो है कंटिन्यूटी में काम कर रही है और लेकिन जो है अपनी मांगों को लेकर हर कोई अपनी मांग को पूरा करवाना चाहता है सरकार से। जनता को भी पता है कि यही वो क्रूशियल टाइम है जिसमें हम अपनी मांग को रख के सरकार से कुछ ले सकते हैं। तो सरकार जो है यहाँ पे अब देने के मूड में, और यहाँ पे मजबूरी हो गई है सरकार की कि वो अपनी मांगों को जो है आपकी लोगों की मांगों को वो मानेंगे। तो यहाँ पे सरकार की बहुत बड़ी मजबूरी है, सरकार ज़रूर करेगी यहाँ पे। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ वो क्या खबरें हैं। अब देखिए, आंदोलन के कार्यक्रमों की रूपरेखा निम्न प्रकार से है। अब यहाँ पे क्या है, 24 जून 2024 से 30 जून 2024 तक पूरे प्रदेश में उपमंडल स्तर पर गेट मीटिंग की जाएंगी। 24 से लेके दोस्तों 24 से लेके और 30 जून तक पूरे प्रदेश में जो है गेट मीटिंग की जाएंगी। और 4 जुलाई 2024 को सभी जिलों के उपायुक्त, अध्यक्ष, अभियंता चीफ मुख्यालय पर प्रदर्शन करते हुए मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन भी देंगे वो।
और 5 जुलाई 2024 से 15 जुलाई 2024 तक प्रदर्शन करते हुए सभी विधायकों, सांसदों के माध्यम से मुख्यमंत्री को ज्ञापन देंगे। और 16 जुलाई से 16 जुलाई 2024 को मुख्यमंत्री आवास चंडीगढ़ में मुख्यमंत्री को प्रदेश कार्यकारिणी द्वारा ज्ञापन दिया जाएगा। तो देखिए, ये उनकी पहले प्री प्लान है जो संगठन बने हुए हैं कच्चे कर्मचारियों के बारे में, तो वो अपने आंदोलनों को लेकर बिल्कुल सक्रिय हो चुके हैं। और ये बात है बिजली डिपार्टमेंट की या एच आर एन में जो लगे हुए हैं उनके तहत लगे हुए हैं या कच्चे कर्मचारी जो पहले से लगे हुए हैं, पूरा प्लान है उनका कि हम किस डेट को क्या करेंगे। पूरे प्रदेश के जो कर्मचारी हैं वो इकट्ठे हो चुके हैं और उन्होंने अपनी 24, 4, 5 और 16, ये जो जुलाई की जो डेट है ये 24 जून से लेके उन्होंने ये यहाँ तक कर लिया है और ये इस पर काम कर रहे हैं। 4, 5 और 16 इस पे पूरा जो है अपनी तैयारी कर रहे हैं कि किस प्रकार से क्या-क्या हमने करना है और हम क्या-क्या जो है सरकार से अपनी मांगों को रखेंगे। उन्होंने पूरा रिटर्न में परफॉर्मा जो है तैयार कर लिया है कि हमने क्या सरकार से मांगना है। अब जैसे हम बात करें यहाँ पे बिजली विभाग में लगे सभी अनुबंधित या फिर विभाग रोल पे एच के आर में थर्मल पार्ट टाइम जितने भी कर्मचारी लगे हैं, कर्मचारियों के लिए रेगुलराइजेशन पॉलिसी बनाकर बिजली विभाग में लगे सभी कर्मचारी, चाहे वो निगम रोल में है या फिर एच के आर एन है, थर्मल है, पार्ट टाइम वर्कर को सभी को बिना किसी शर्त के रेगुलर पॉलिसी में शामिल किया जाए। उन्होंने तो डायरेक्ट बोल दिया कि हम सभी को ही जितने भी लगे हुए हैं हमें रेगुलर पॉलिसी में शामिल किया जाए। एच पी जी सी एल के अंतर्गत खेदड़, यमुनानगर थर्मल के चले धरने के बाद 12 जून को जो भी जो है मैनेजमेंट के साथ समझौता हुआ था उसे पूरा किया जाए। और फिर कहा कि महंगाई को देखते हुए एच के रेट में कम से कम 30% की बढ़ोतरी की जाए। उन्होंने 30% मांगा है, हालांकि इस सी एम साहब ने 8% की बढ़ोतरी की है, लेकिन उन्होंने उनकी मांग जो है 30% की है। और इसके बाद जो है आपातकालीन सेवाओं को देखते हुए बिजली विभाग के रेट अलग निर्धारित किए जाएं। तो उन्होंने कहा कि हमारे जो रेट हैं वो अलग निर्धारित किए जाएं और किसी इमरजेंसी को देखते हुए। तो बिजली विभाग में कर सभी अनुबंधित कर्मचारी में को जो कैशलेस मेडिकल सुविधाएं प्रदान की जाए। हालांकि ये बात उनकी है, बिजली विभाग ने परफॉर्मा तैयार किया है जो वहाँ पे एच के आर एन के तहत लगे हुए हैं, लेकिन ये बात आप सब पर भी लागू हो सकती है। आप भी अपना जो है प्लान जो है गवर्नमेंट के सामने रख सकते हैं। इसमें जो पॉइंट आप पे लागू होते हैं आप अपने कर सकते हैं। सभी अनुबंधित कर्मचारी जितने भी लगे हुए हैं उनको एलटीसी व बोनस का लाभ दिया जाए। तो विभाग रोल के कर्मचारी को समान कार्य समान वेतन दिया जाए। उन सभी कर्मचारियों का डाटा एच आर एम एस पर अपलोड करवाया जाए। तो बिजली विभाग के चारों निगमों एच पी जी सी एल और एच बी पी एन और डी एच बी वी एन से पहले कार्यरत अनुबंधित कर्मचारी विभाग के रोल में पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट तहत के पिछले 15-20 साल जो कार्य कर रहे हैं उन सभी पदों को भरा हुआ माना जाए। ये सभी कर्मचारी सभी डिपार्टमेंट में बात लागू होती है कि जितने भी कर्मी पहले लगे हुए हैं वो कच्चे कर्मी, उन सब के जहां भी जिस भी पोस्ट पे लगे हुए हैं वहां पे उनका जो है पूरी तरह से उनकी पोस्ट को भरा हुआ माना जाए, उनकी पोस्ट पर कोई रेगुलर जो है ना आए। तो इस प्रकार से जो है पूरी जो ये प्लान है उनकी कि हम जो है जो कार्य कर रहे हैं हमें कार्य करने दिया जाए। और फिर उन्होंने आगे मांग रखी कि जो सेवानिवृत्त होने पर अनुबंधित कर्मचारी ग्रेजुएटी का लाभ दिया जाए, कि हम अगर <clears throat> retirement होते हैं तो हमें ग्रेजुएटी का लाभ दिखाई दे, जैसे सेनावर्ती जो एक रेगुलर कर्मचारी की होती है सेम हमारी तरह हमारी भी ऐसे ही हो उनकी तरह से, और हमें एक प्रोत्साहन राशि दी जाए ताकि हम अपना आगे का कुछ कार्य जो है रिटायरमेंट के बाद कर सकें या अपना जीवन यापन अच्छी प्रकार से कर सकें। बात आई चिरायु योजना का कि चिरायु योजना की एक मुश्त राशि जो नवंबर 2023 में काटने के बाद भी अब तक कार्ड नहीं बनाए गए हैं, तो जल्द से जल्द चिरायु बनाए जाएं और यह योजना बिजली विभाग में लगे सभी कर्मचारी और रोल पार्ट टाइम सभी पर लागू की जाए। और विद्युत विभाग में जोखिम भरा कार्य होता है, इसके लिए अनुबंधित कर्मचारी को रिस्क अलाउंस भी दिया जाए। हालांकि उनको जो है जो वो पर, उनको जो है एक पॉलिसी दी गई है एक्स ग्रेशिया पॉलिसी कि जो भी जोखिम भरा काम के करते हैं उनको एक्स ग्रेशिया पॉलिसी के तहत जो है चाहे वो कच्चे कर्मचारी चाहे वो पक्के हैं, गवर्नमेंट ने हालांकि सुविधा उनको दे दी है। हम उनको बताना चाहेंगे कि ये ऑलरेडी सुविधा आपके डिपार्टमेंट में है, बिजली डिपार्टमेंट में तो ज़रूर है। तो यहाँ पे उन्होंने लगा सभी कर्मचारियों को अर्न लीव दी जाए और सभी अनुबंधित कर्मचारियों को अनुभव के आधार पर विभाग में लाभ दिया जाए। अब ये बात इनकी बिल्कुल श्योर है, कोई दो साल से लगा, मान लो Hkrn में दो साल से लगा है और कोई वैसे कच्चे कर्मी के तौर पे दस बारह सालों से काम कर रहा है तो उसको उसके अनुभव के आधार पर वरीयता, वरीयता दी जाए और उसका जो मानदेय है उसके अनुसार ही बढ़े। दूसरी बात हम कर लेते हैं यहाँ पे एल डब्ल्यू एफ में। तो एल डब्ल्यू एफ में क्या है कि भिन्न भिन्न स्कीमों का लाभ लेने के लिए मासिक वेतन पच्चीस सौ रुपये निर्धारित किया गया है, जिसके तहत एल डब्ल्यू एफ का अंशदान करता है, लेकिन वह एल डब्ल्यू एफ की स्कीम का लाभ नहीं ले सकते। तो उनको ये भी कहा गया कि हमारा जो है जो है हमारा जो एल डब्ल्यू का जो स्कीम है, जो अंशदान है, उसके हमारी salary अकॉर्डिंग किया जाए एडजस्ट। तो सभी I T I diploma holder, polytechnic diploma holder, data entry operator, electrician, सभी जो लेवल वन टू थ्री के हैं उनमें आपस में उनका ट्रांसफ़र किया जाए। तो यहाँ पे ये पूरी तरह से है कि जो निगम वेज में जो स्लैब पाँच है, जीरो से पाँच है, पाँच से दस है, दस से ऊपर सभी को जो है दस पंद्रह पंद्रह बीस सालों की सेवाएं सबका अलग अलग स्लैब बना जाए। ये बात पहले भी डिस्कस हो चुकी है कि जिसका जितना एक्सपीरियंस है उसके आधार पर ही उसकी सेवाएं को जो है निश्चित किया जाए, उसका लाभ उसको दिया जाए। अब दो साल से जो आया है उसकी अलग है, एक पंद्रह सालों से जो काम करा उसका अनुभव अलग है। तो उनको उनके अनुभव के आधार पर, उनके कार्यकुशलता के आधार पर, स्किल के आधार पर उनको उनका जो मानदेय है, उनका जो इंक्रीमेंट है, सब कुछ उसके बेस पे दिया जाए। ये भी उनकी बिल्कुल जायज़ मांग है। तो एच आर की जो डेट ज्वाइनिंग गलत होने पर हमें उनका लाभ नहीं मिल रहा है तो हमारे उनको लाभ जो है हमारा दिया जाए। तो ये काफ़ी जो है ये हर डिपार्टमेंट की है। ये बात जो है इन्होंने जो अपना परफॉर्मा तैयार किया, संगठन तैयार किया है, ये बात जो है बिजली विभाग की है, लेकिन ये बात सभी जितने भी कच्चे कर्मचारी सब पे लागू होती है। तो आप भी इसमें से जो पॉइंट है जो बनते हैं आपके, जो आपके अकॉर्डिंग टू रूल रेगुलेशन आपके डिपार्टमेंट में आते हैं, जो आप चाहते हैं आप भी अपना जो है मांगे रख के सरकार के सामने रख सकते हैं। इससे एक आइडिया मिलेगा आप सभी को कि हाँ ये मांगे हमारे वहाँ पर भी अप्लाई हो सकती हैं। तो दोस्तों अभी जो समय है ये इंपॉर्टेंट टाइम है, आप सरकार से अपनी मांगों को मनवा सकते हैं। सरकार बिल्कुल पॉजिटिव मूड में चल रही है। सरकार की मजबूरी है कि आपको रेगुलर करे, रेगुलर नहीं करे तो अट्ठावन साल तो ज़रूर करेंगी। और आपको जो है दूसरी बात क्या है, जॉब की सिक्योरिटी देगी और आपका मानदेय बेटर बढ़ाया जाएगा और आपको हर प्रकार की जो मेडिकल सुविधाएं, जो भी सुविधाएं एक रेगुलर कर्मचारी को होती हैं वो सभी सुविधाएं आपको देंगी। सरकार पॉजिटिव मूड में है, तो बने रहिए हमारे साथ, जुड़े रहिए हमारे साथ। रेगुलर हम अपडेट आपको देते रहेंगे। और दोस्तों इसमें इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आपने अपने जो फ्रेंड को अपने ग्रुप में शेयर करना, ताकि हर किसी को पता चले कि भी ये योजना चली हुई है और इसके तहत हम भी अपना संगठन बना के सरकार के सामने अपनी मांगे रख सकते हैं और अपना उनसे लाभ ले सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। आपका दिन शुभ हो।